अब हम कुछ और महत्वपूर्ण क्रियाकलाप देखेंगे, जो हमें अम्ल के महत्वपूर्ण गुणधर्म को सीखने में मदद करेंगे। इस अभिक्रिया में हम एक परख नली में कॉपर ऑक्साइड लेंगे और हाइड्रोक्लोरिक एसिड से उसकी अभिक्रिया कराएँगे। हम एक परख नली में कॉपर ऑक्साइड लेंगे और उसमें बूंद बूंद करके हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालेंगे। इस अभिक्रिया के बाद हम देखते हैं कि परख नली में विलयन का रंग हरा नीला हो जाता है। अब हम चर्चा करेंगे कि हमने वीडियो में क्या देखा। हमने देखा कॉपर ऑक्साइड अम्ल में घुल जाता है और विलयन का रंग नीला हरित में बदल जाता है। चलिए देखते हैं कि यहाँ हुआ क्या। यहाँ कॉपर ऑक्साइड अम्ल के साथ अभिक्रिया करके कॉपर क्लोराइड बनाता है, जो नीले हरे रंग का होता है। विलयन का नीला हरित रंग अभिक्रिया में कॉपर क्लोराइड के बनने के कारण होता है। आइए अब हम दिए गए अभिक्रिया के लिए समीकरण लिखते हैं, जो कुछ इस प्रकार है। इस समीकरण का सामान्य रूप इस प्रकार है। धात्विक ऑक्साइड प्लस अम्ल देता है विलयन प्लस जल। क्या आपने इस अभिक्रिया के सामान्य रूप पर कुछ ध्यान दिया? यह उसी समान अभिक्रिया है जैसे अम्ल की क्षारक के साथ अभिक्रिया होती है। इस प्रकार हम यह भी कह सकते हैं कि धात्विक ऑक्साइड क्षारक ऑक्साइड होते हैं। चलिए अब हमने जो कुछ भी पढ़ा उसे फिर से एक बार दोहरा लें। अम्ल के साथ धात्विक ऑक्साइड की अभिक्रिया से विलयन एवं जल प्राप्त होता है। धात्विक ऑक्साइड क्षारक ऑक्साइड होते हैं। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें।